हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो हम देखने वाले हैं जो भी छात्र BSc 3rd year में है और हम बॉटनी के फ़र्स्ट पेपर और सेकंड पेपर और थर्ड पेपर तीनों पेपर की एक साथ बात करेंगे। तो यहाँ जो भी MJPRU से हो या फिर आप कह सकते हैं वीर सॉरी महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ से हो, ठीक है, या फिर आपका लखनऊ यूनिवर्सिटी हो, आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं जिसका तीनों पेपर एक साथ हो रहे हैं, मतलब क्या तीनों पेपर एक साथ इसमें हो रहे हैं, उनके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। एग्जाम 2021 के इंप्रूवमेंट एग्जाम की बात करें या फिर आपका जो बैक पेपर जिसे कहते हो तुम, कि पूरे सब्जेक्ट का बैक पेपर होता है उसके आधार पर जिस यूनिवर्सिटी के अलग अलग पेपर हो रहे हैं तो उनके लिए हमने पहले से अपलोड कर रखे हैं वीडियो, आप जाके देख सकते हैं। BSc Paper Hacker पर भी आपको मिल जाएंगे और Paper Hacker पर भी आपको वीडियो मिल जाएंगे, कोई इशू नहीं है। आप BSc by Paper Hacker search करेंगे यूट्यूब पे तो आप सिंपली देख BSc बाई Paper Hacker, ठीक है, और Paper Hacker करेंगे तो आपका सिंपली यही वीडियो देखने को मिलेंगी। तो यहाँ तो बहुत ज्यादा कॉम्बो होता है सबका, बीए BSc बी को सब डाल देते हैं। BSc Paper Hacker पर केवल BSc बाई Paper Hacker पर BSc की मिलेंगे, बीए Paper Hacker पर बीए की मिलेंगे, B.Com Paper Hacker पर B.Com की मिलेंगी, ठीक है। तो जितने हमारे चैनल है और बर, Suraj Raj बरेली चैनल को जो सब्सक्राइब करना वो मेरा ब्लॉग है जिसमें मैं ब्लॉगिंग वीडियो करता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Suraj Raj बरेली आप सर्च करेंगे सिंपली आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज, और हाँ ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना है इस वीडियो को, ओके। तो यहाँ देखिए बात करने वाले हैं BSc 3rd year वालों के लिए बॉटनी के फ़र्स्ट सेकंड थर्ड पेपर में हमें क्या क्या पढ़ के जाना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि पेपर में कुछ भी हो जाए पहले लॉन्ग क्वेश्चन को किया करो जो हमें याद है, उसके बाद जो शॉर्ट याद है वो करेंगे, और उसके बाद में जब करने इतना हम सब कुछ कर लेंगे, जो जो याद था हमें वो कर लिया हमने, उसके बाद में जो याद नहीं है उनको भी हमें करना है। कॉपी को खाली नहीं रहने देना, कुछ भी हो जाए हम कुछ भी बना के लिखना है, लेकिन उस टॉपिक के आधार पर ही बना के लिखना है, ठीक है। बना बना के करके आना, लेकिन उस टॉपिक के आधार पर करके आना, ये नहीं फालतू में आप ऐसे गप सब मार दी, कुछ नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब देखो यहाँ पहला क्वेश्चन है गेहूं और चावल, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गेहूं चावल गन्ना की उत्पत्ति, कृषि, उनको उपयोग और वर्णन करना है। मतलब का गेहूं की खेती कैसे की जाती है ये आपको पता होना चाहिए, उसका भूसा निकलते हैं, फिर क्या क्या होता है वो सब कुछ आपको चावल गन्ना इनके बारे में पूरी आपको बताना है कि इसमें इसमें क्या क्या होता है और ये क्या मतलब इसकी खेती मतलब कृषि होती है वो कैसे होती है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई है, ठीक है, पूरा प्रोसेस, कौन से महीने में मतलब इसको बोया जाता है, कौन से महीने में काटा जाता है, ये सब कुछ आपको बताना होगा, ठीक है। उसके बाद में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है सह संबंध का अर्थ क्या होता है, इसको आप पढ़ के चले जाइएगा। फ़र्स्ट पेपर में देख रहे हैं हम लोग। उसके बाद सेकंड पेपर की बात करेंगे, वाष्पशील तेल क्या होता है इसको आप पढ़ लीजिएगा। पौधों देखिए पौधों के संरक्षण पर एक निबंध आपको बताना है, संरक्षण आप किस प्रकार से करेंगे, देखभाल किस प्रकार से करने वाले पौधों का, वो देखिए काइबर परीक्षा मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको पढ़ के जाएंगे। MJPRU रोहलखंड हो कोई भी, कोई भी हो, बहुत ज्यादा। परागकण की अंकार की क्या होती है, ये अफीम, अफीम के बारे में मैं नीचे बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो परागण का जीवन जिसको छोड़ो। औषधि देखिए औषधि वाले पौधे मोस्ट इंपोर्टेंट है, जैसे कि नीम है, अर्जुन है, ये औषधि वाले पौधे होते हैं। और मसाले वाले पौधे आप जानते ही हैं, उनको देख लीजिएगा।
ठीक है। और हॉट स्पॉट क्या होता है ये पढ़ के जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेंट्रल केंद्र क्या होता है ये आपको देख के जाएंगे, ठीक है, उद्भव केंद्र से बोलते हैं। उसके बाद में मैंग्रोवा, नारियल में नारियल का उपयोग, नारियल का तेल का उपयोग कैसे करते हैं वो देख के जाएंगे। नारियल का तेल है उसका उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं, यूज कहाँ होता है वो आप देख के जाएंगे, ठीक है। और पादप विभिन्नता केंद्र पर निबंध आपको लिखना है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। उसके बाद में तेल प्रदान करने वाले पौधे कौन कौन से होते हैं ये पढ़ के जाएंगे। ये क्वेश्चन एमजीपी में बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होता है, पेय पदार्थ, अपेय पदार्थ, अल्कोहलिक, ठीक है, बेवरेज और नॉन अल्कोहलिक बेवरेज, इन दोनों को देख के जाएंगे। उसके बाद में देखो मैंने भी बताया था आपसे कि नारियल के बारे में, कपास के बारे में और जूट के बारे में अच्छे तरीके से पढ़ लेना, इनकी फैमिली कुल वगैरह के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ से आपसे मिल जाता है रेशे क्या होते हैं और ऐसे रेशे प्रदान करने वाले पौधों का वर्णन आपसे पूछ लेता है, ये क्वेश्चन आप देख के जाएंगे। उसके बाद में आता है भा-, भारत, भारत के अंदर जो प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान होते हैं जिसे हम नेशनल पार्क कहते हैं, तो नेशनल पार्क बहुत सारे होते हैं, आपके बुक में तो बहुत सारे होंगे, लेकिन आप ज्यादा से ज्यादा छह नेशनल पार्कों को याद कर लेना और उनकी विशेषताओं के बारे में देख लेना, बस यही सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे आता है बॉटनिकल गार्डन, याद रखना है बॉटनिकल गार्डन जो होता है जिसे हम वनस्पति उद्यान कहते हैं, भारत में बहुत सारे हैं, लेकिन हमें जो प्रमुख है वो पांच से छह याद कर लेना है, बस वही आप लिख के आ जाना, काफी इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये शॉर्ट में क्वेश्चन बनता है। यदि ये दोनों आएंगे तो आपसे लॉन्ग में पूछेगा, वरना शॉर्ट में ही क्वेश्चन बनेगा। ये ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाला है, जिसे कहते हैं जब आप देखिए जैविक संख्यांकी आप जब पढ़ेंगे तो उसके अंदर मोड, मीडियम और मोड, मैन मीडियम मोड, ये उनसे माध्यिका, मध्य मध्यिका बहुलक बहुत ज्यादा पूछा जाता है, इसको आप अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके जाएंगे, याद करके जाएंगे और एक्सप्लेन आपको करना है एग्जाम में। उसके बाद में मानक विचलन क्या होता है, उनके गुण दोष के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। इसको देखिए सीड जिम, देखो जो सीड बैंक होता है इसको आप पढ़ के जाएंगे। क्रियो बैंक मोस्ट इंपोर्टेंट है। अफीम मैंने ऊपर बताया था आपसे, पूछ आएगा अफीम बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है। और MJPRU रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के लिए ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आपने सब कुछ पढ़े होंगे क्योंकि आपके पढ़े हुए हैं, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, बाकी कुछ नहीं करना है कि फसल पौधों का घरेलूकरण किस प्रकार से करते हैं। घरेलू का देखिए जो फसली पौधे होते हैं उसका घरेलूकरण का मतलब क्या होता है, पुनर्स्थापन का मतलब क्या होता है, मतलब क्या होता है हम कोई खेती करी हमने, ठीक है। अब हमने जब कोई खेती करी तो उसके जो अच्छे प्रजाति के जो पौधे होते हैं, प्लांट होते हैं, उनको हम क्या करते हैं, उनको हम एकत्र कर लेते हैं। जब एकत्र कर लेते हैं उन पौधों को तो उसके बाद में उनको बीज बनाकर फिर से खेती करना, ये घरेलूकरण ये फिर पुनर्स्थापन कहलाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से सिंपल भाषा में आपको बना बना के लिख के आ जाना, ओके। अब उसके बाद में हम देखो नीचे क्या देखेंगे, मानक त्रुटि क्या, इसको आप याद करिए। सतत विकास क्या होता है, इसको आप याद कर लेना है। और उसके बाद में आंकड़ों का संग्रहण संक्षेपण किस प्रकार से होता है, अब इतना पढ़ लेना, ठीक है। फर्स्ट पेपर में इतना याद करके जाना है। अब सेकंड पेपर में टिक लगा लो क्या क्या आपको पढ़ के जाना है। तो सेकंड पेपर में देखो हमारा बॉटनी का सेकंड पेपर है BSc 3rd वालों का, तो उसको ओपन करो और क्या क्या हमें इस पे पढ़ना पड़ेगा। डीएनए जेनेटिक मटेरियल होता है, वो क्यों होता है, ये सबको सिद्ध करने के लिए पूछ लेता है एग्जाम में कि भाई बताओ कि डीएनए का अनुवंशिक पदार्थ है, ये सिद्ध करो। तो आपको ये देखना है जेनेटिक कोड, हम जेनेटिक कोड को ये तो आपसे पूछ लेगा जेनेटिक कोड क्या होता है, ये आपसे पूछेगा अनुवंशिक कोड क्या होता है, ये दोनों नाम से आपसे पूछ सकता है हिंदी में, लेकिन इंग्लिश में देखेंगे तो जेनेटिक कोड आएगा, तो ये आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद में इसके बाद मैं आपको बता दूं विटामिन के बारे में अच्छे तरीके से पढ़ लेना, जितने विटामिन होते हैं वो सारे क्वेश्चन पूछेगा तो आपसे शॉर्ट में ही पूछेगा विटामिन, ज्यादा लॉन्ग में नहीं पूछेगा। और उसके बाद में एक आता है वाटसन क्रिक द्वारा जो डीएनए मॉडल होता है, द्विगुण मॉडल, जिसे डबल हेक्सल स्ट्रक्चर बोलते हैं डीएनए का, तो वो उसको अच्छे तरीके से देख के जाना है। कार्बोहाइड्रेट सबसे ज्यादा पूछता है आपसे एग्जाम में, तो इसको आपको याद करके जाना है, ठीक है। प्रोटीन की संरचना का देख लेना, प्रोटीन संश्लेषण पूछ लेगा या फिर प्रोटीन संरचना पूछ लेगा, सिंथेसिस एंड प्रोटीन स्ट्रक्चर कुछ भी पूछ सकता है, तो पूछेगा प्रोटीन के बारे में, ठीक है, आप इतना याद कर लेंगे। फिर एंजाइम, एंजाइम क्या होता है और एंजाइम के प्रकार कितने होते हैं, क्रिया विधि के बारे में। उसके बाद ताला चाबी सिद्धांत, इसके ही अंतर्गत आता है ताला का चाबी सिद्धांत क्या होता है, प्रेत पेटी सिद्धांत क्या होता है, ठीक है, लॉक एंड की थ्योरी जिसे बोलते हैं, तो ये दोनों देख के जाएंगे। जेनेटिक इंजीनियरिंग, इसको अच्छे तरीके से देख के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या कहते हैं और बायोटेक्नोलॉजी क्या होती है ये आप देख के जाएंगे, जिसे हम जैविक प्रौद्योगिकी कहते हैं, इसको डीएनए आरएनए में अंतर आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में अनुलेखन क्या होता है, ट्रांसफॉर्मेशन जिसे बोलते हैं, इसको आप देख के जाएंगे। और एंजाइम की गतिविधियों के बारे में पढ़ के जाएंगे, जब एंजाइम वहीं पढ़ लेंगे तो प्रकार और उसकी विधियों के बारे में, तो ये यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि वहीं से आपको याद हो जाएगा पूरा और आप इसको पूरा बना बना के लिख देंगे, ठीक है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होता है इसको आप पढ़ के जाएंगे, क्योंकि ये तो मैंने करा रखा है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग को बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कराया था आपको क्वेश्चन, ये देख के जाएंगे। कोएंजाइम क्या होता है, जब एंजाइम के प्रकार पढ़ेंगे तो कोएंजाइम हो गया, ठीक है, और एटीपी क्या होता है ये आप देख के याद के जाएंगे। और आरएनए की संरचना, आरएनए की जब संरचना पढ़ेंगे तो उसमें सबसे ज्यादा ट्रांसफर आरएनए और मैसेंजर आरएनए सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट होता है, क्योंकि वो ट्रांसफर करता है संकेतों को और मैसेंजर मैसेज भेजता है। तो ये ट्रांजिशन जितने प्रकार के आरएनए होते हैं वो बहुत ज्यादा हमारे बॉडी के लिए यूजफुल होते हैं, तो उनको अच्छे तरीके से याद करके जाएंगे, ठीक है। चार ग्राफ का नियम आप याद करके जाएंगे। ट्रांसलेशन मैंने ऊपर बता रखा है, ठीक है ये। और उसके बाद में एंजाइम के प्रकार के बारे में, हाउसकीपिंग जीन क्या होते हैं ये आप याद करके जाएंगे। डोपिंग और द्वितीय संश्लेषण क्या, संदेहवाहक क्या होता है, इसको आप मैसेंजर, सेकेंडरी मैसेंजर बोलते हैं, ये आप देख के जाएंगे। उसके बाद में नीचे हम देखिए recombinant DNA technology, recombinant DNA technology is most important है। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, इसको टिक लगा लीजिए, ठीक है। और उसके बाद में आता है कल्चर, आपसे पूछ लेता है प्रोटोप्लाज्म कल्चर, जिसे हम जीव द्रव संवर्धन कहते हैं, और plant tissue culture is most important है। या तो आपसे प्लांट टिश्यू कल्चर पूछ लेगा जिसे पादप ऊतक संवर्धन कहते हैं, या फिर जीव द्रव संवर्धन जिसे हम प्रोटोप्लाज्म कल्चर कहते हैं। तो ये दोनों को अच्छे तरीके से देख लेना। और साथ ही साथ कभी कभी थोड़ा सा ऐसा भी होता है कि जैसे ओवरी कल्चर या फिर एम्ब्रियो कल्चर, ये दो पूछ लेता है, तो भ्रमण कल्चर या अंडाशय कल्चर, इन दोनों को अच्छे तरीके से थोड़ा एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है। इतना आप यहाँ पढ़ लेंगे। उसके बाद में आपको देखो कभी कभी पशु हार्मोन्स के बारे में, एनिमल्स जो एनिमल हार्मोन्स होते हैं उसके बारे में पूछ लेता है, तो आप ये पढ़ लेना। एनिमल्स हार्मोन तो आप सब जानते ही हो यार, बना बना के लिख दोगे। और उसमें गतिकी का नियम के बारे में आप देख लेना। बस इतना आपको पढ़ना है, यहाँ से आपको इतना पढ़ना है। साथ ही साथ कुछ कुछ क्या होता है कि आपसे ज्यादा इतना हार्ड नहीं देख पूछना है, नहीं है मतलब कि सिंपल तरीके से, क्योंकि आपको पता है कि लॉन्ग जो क्वेश्चन आ रहे हैं, पांच क्वेश्चन है, इसमें एक क्वेश्चन करना होगा, और वहीं अब बात की जाए शॉर्ट क्वेश्चनों की, लगभग दस क्वेश्चन होंगे, पांच क्वेश्चन करने होंगे, वही पैटर्न बनेगा जो हमारा मैंने एग्जाम में हुआ था। तो इतना ज्यादा हमें डीपली नहीं जाना है, मतलब हमें वो पढ़ना है जो एग्जाम में आ रहा है, ठीक है। तो आप इतना जरूर पढ़ लीजिएगा। हो लास्ट में मैं एक क्वेश्चन और कहूंगा, आप न्यूक्लिक एसिड की संरचना और पढ़ लेना, न्यूक्लिक एसिड एंड स्ट्रक्चर, ये मोस्ट इंपोर्टेंट होगा, क्योंकि बस इतना आपको सेकंड पेपर में पढ़ना है, ज्यादा नहीं कहूंगा कि भाई सब कुछ पढ़ लो, इतना पढ़ लेते हो तो यहाँ से क्लियर हो जाएगा। साथ ही साथ बॉटनी के थर्ड पेपर में बात करने वाले हैं, क्योंकि देखो यहाँ हमें ज्यादा रटने की जरूरत नहीं होगी, आप थोड़ा सा समझेंगे इन क्वेश्चनों को, बस समझने के बाद आप लिख दोगे। उसके बारे में आपको देखो यदि बुक की तरह लिखते हो, गेस पेपर की तरह लिखते हो, ऐसा कुछ नहीं है। साथ ही साथ मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करा दूंगा। यदि आप देखो, मैं तो ये चाहता हूँ कि आप अच्छे नंबर से पास होके पास हो जाए और फेल ना हो, ठीक है, सबसे बड़ी बात है। आप पास होने के लिए वीडियो बना रहा हूँ कि आप इनको करके करके तैयारी करके अच्छे से नंबर से पास कर सकते हैं। बस इतना है। आप, मैं ये नहीं कहूंगा कि दोबारा से आपको ये हेल्प करनी पड़ेगी मेरी। यदि आप एमएससी करते हैं तो उसके लिए हम नोट्स प्रोवाइड करा देंगे ऐप के थ्रू। आपका भाई बहन कोई भी है, high school, inter, BA, BSc, सबके लिए हम ऐप प्रोवाइड करा रहे हैं Play Store पर, वो भी फ्री है, ठीक है। जो नोट्स होंगे हमारे उसमें उसके अंदर नोट्स होंगे, आप आराम से उनसे तैयारी कर सकते हैं, प्रिपरेशन कर सकते हैं। जहां भी यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से, उत्तराखंड के जहां भी ये कैसे भी हैं, तो आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ फ्री देने वाले हैं यार, इतना कुछ आपके लिए कर रहे हैं। तो थर्ड पेपर की बात करने वाले, थर्ड पेपर, और हाँ यार जितने भी चैनल है ना हमारे होम पेज पे जाकर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। उसके बाद में क्या है, देखिए खनिज संसाधन क्या होते हैं, खनिज संसाधन के बारे में उनके संरक्षण किस प्रकार से करते हैं ये आप देखेंगे। मृदा अपरदन क्या होता है और उसके कारण के संरक्षण किस प्रकार से करेंगे, मृदा का रोकथाम कैसे पेड़ लगा के करेंगे, यही सब कुछ लिखना होता है। देखो बॉटनी के अंदर कुछ कुछ खास नहीं होता, जो बना बना के लिख दो, बस लिख दो, आपको उसके आधार पर लिखना होता है। एक बार पढ़ लोगे सब कुछ याद हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से मृदा का देखो, मृदा के प्रकार क्या होते हैं, उसका निर्माण किस प्रकार से होता है ये आप बताएंगे। हमें नदी द्वारा मृदा का निर्माण होता है वो सब कुछ हम बताएंगे, ठीक है। और जैव विविधता के बारे में, बायोडाइवर्सिटी क्या होती है आप इसको पढ़ के जाएंगे। उसके बाद में आता है जल का, जल के प्रमुख गुण क्या होते हैं, ये सबसे ज्यादा MJPRU रोहलखंड के टीचर पूछते हैं, मतलब उसी में एग्जाम में पूछता है एग्जामर कि भैया जल के प्रमुख गुण बता दो, तो हम ये याद करके जाएंगे। जल का संरक्षण किस प्रकार से करना चाहिए, जल के हम जल का संरक्षण किस प्रकार से करेंगे, रोकथाम बताओ जल का, तो वो आप देखेंगे, ठीक है। और कभी कभी आता है मानव प्राकृतिक निर्मित और मानव निर्मित जल स्रोत कौन कौन से होते हैं, उनको याद कर लेना है। और इतने करने के बाद में आपको रेडियो प्रदूषण, एक एक प्रदूषण जरूर पूछेगा, या तो आप देखिए वन, देखिए एक ये वाला क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है, वन संसाधन एवं उनके संरक्षण में, वन का संसाधन किस प्रकार से करेंगे, उनका संरक्षण आप किस प्रकार से करेंगे, उनका संवर्धन किस प्रकार से करेंगे, इस मोस्ट इंपोर्टेंट है। वन के बारे में एक क्वेश्चन जरूर बनता है, तो इसको आप अच्छे तरीके से याद करना है। एक पोल्यूशन से एक प्रदूषण आपसे जरूर बनेगा, वायु प्रदूषण पूछ ले, एयर प्रदूषण पूछ ले, या फिर रेडियो प्रदूषण पूछ ले, पूछेगा जरूर। और साथ ही साथ कम्युनिटी याद रखने का, जैसे समुदाय, जैविक समुदाय किसे कहते हैं, ये आप याद करके जाएंगे। ओजोन क्षय क्या होता है, इसको आप पढ़ के जाएंगे। तंबाकू का मौजिक रोग को पढ़ के जाएंगे, कौन से संक्रमण से इसका नियंत्रण किस प्रकार से करेंगे, ठीक है। ग्रीन हाउस इफेक्ट शॉर्ट में पूछेगा, अम्ल वर्षा को पढ़ के जाएंगे। मृदा फर्टिलिटी जिसे हम उर्वरकता कहते हैं, ये आप पढ़ के जाएंगे। आलू का अंगमारी जो रोग होता है उसके बारे में पढ़ के जाएंगे। और गन्ना का लाल सड़न रोग के बारे में पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इनको याद करो। छोटे छोटे क्वेश्चन है, बड़े नहीं, बस एक बार पढ़ने की जरूरत है। चिपको आंदोलन मोस्ट इंपोर्टेंट है। अंदर देखिए जन्म दर मृत्यु दर में आपको अंतर ये पूछ लेता है आपसे, ठीक है। खीरा मोजेक रोग क्या होता है, आप इसको पढ़ लीजिएगा।
ठीक है, सेंट्रस कैंसर और नींबू का कचरा रोग, इसको आप पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है आपसे, सेंट्रस कैंसर, ठीक है, ये और नींबू का लघु पत्र हो सके तो आप इसको भी ये, ये रोग ज्यादा याद कर लेना, क्योंकि रोग यहाँ से बनते बनते हैं। आपका अथवा मतलब सभी यूनिवर्सिटी के लेके चल रहा हूँ इसलिए बोल रहा हूँ ऐसे क्वेश्चन, वरना कोई जरूरत नहीं है। बाकी तीन दिन पहले MJPRU रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दूंगा, अब दिक्कत नहीं है, तीन दिन पहले भी आपको पढ़ के जाना है, तीन दिन या दो दिन पहले जो भी होगा, फिलहाल इतने क्वेश्चन को जरूर पढ़ के आना। राइट डाटा बुक क्या होता है इसको आप पढ़ लेना, ठीक है, इसको पढ़ लेना, संकटग्रस्त जो जाति पौधे होते हैं उनके बारे में, ठीक है। अब इतना पढ़ लेना, इसके बारे में मैं और ज्यादा नहीं करूंगा कि भाई आप पूरा पेपर याद कर लो, बस इतना ही यहाँ पे याद कर ले तो यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाने वाला है, ठीक है, यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाने वाला है, जो मैंने आपसे बता दिया यही सब। हो सके तो एक क्वेश्चन और देख लेना ये वाला, ठीक है, मृदा परिच्छेदकता जिसे हम प्रोफाइल कहते हैं, सॉइल प्रोफाइल, उनके प्रकार विशेषताओं के बारे में, बस इतना पढ़ लेना, इससे ज्यादा कुछ मत पढ़ना, ठीक है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको 85% यहाँ से पक्का मिलेगा देखने को, कोई बाहर नहीं जाने वाला है। तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। मिलते हैं ना, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।